ग्रामिडों ने हमला कर दिया है बकसर से इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है जान सीम निदीश कुमार की काफिले पर ग्रामिडों ने हमला किया विकास समिक्षा यात्रा के दौरान ग्रामिडों ने पत्थर बाजी की दलिश समुदाय के लोगों ने पत्थर बाजी की है औ बदाया जारा है कि दलित समुदाय के लोगों ने ये पत्थर बाजी की और इस काफिले में दो लोग घायल हो गए और इस खबर पर ज्यादा जानकारी के हमारे साथ जुड़े हमारे समबादता संजय उपाध्याई संजय सीएम की काफिले पर हमले की खबर सामने आ रही है और क्या को जानकारी इस पूरे मामले को लेकर जी पलवे जी बता दे कि यहाँ पे सीएम की काफिले पर हमला उस वक्त हुआ जब यहाँ पे नंदन गाउं में बतक पॉइंट है लूट्ने के द्वरान इहां पे दलिफ महिलाई फिर उनसे मिलने का आगराफ कर रही थी वो नहीं मिले इसके वज़ा से उग्र महिलाओं ने यहाँ पे रोड़ेबाजी और पत्थरबाजी शुरूगी मगर उनका कहना है कि पहले पुलिस वालों ने डंटा चलाया उसके बाद नहीं महिलाओं यहाँ पे उग्र हुई संजय आपने बताया कि पहले से ही महिलाओं प्रदर्शन करीती तो आखिर क्या कुछ कारल रहे महिलाओं के प्रदर्शन करने के महिलाओं का साफ़तोर पे कहना था कि यहाँ पे महादलिक जोडोला है उसमें कोई धरातल पे काम नहीं हुआ है पहले भी निज इंडिया ने इस ख़बर को उठाया था और आज भी उन लोगों ने यहाँ पे वहीं विकास के लेकर के यहाँ पे महिलाओं और उनसे मिलने का आगरा कर रहे थी लितीश कुमार मुखमंत्री काफिल यहाँ पे अगर उनसे नहीं मिले इसके वज़ा से उन्हों का आक्रोस खुट पड़ा और उसमें थोड़ा जोड़ बजस्ती हुआ उसके कारण लोग आक्रोसित हो गए पथरबाजी हुआ जिसमें की करीब करीब 12 लोग घायल हुए है तीन-चाथ गाड़ी का सीसा भी तूट गया है जी पलवी जी और घायलों की फिलाल क्या कुछ इस्तिती है क्या उन्हें अस्पताल में भर्ती कराया गया और इस मामले में क्या किसी को हिरासत में लिया गया है और यहां मंच के पास में एम्बूनेंस की वेवस्था थी उन पूलिस लोगों ने हमला किया था डंटा उन लोगों पर प्रहार के डंटे से उसके बाद ही यह लोग उगर हो करके और यह धीरे-धीरे उगर यह बड़ा रूप ले लिया जी धन्यवाज संजा मारे साथ जुलने के लिए और तमाम जानकारी के लिए और आपको बता दे क बखसर में सीम नितीश कुमार के काफिले पर कुछ ग्रामिलों ने हमला कर दिया पत्थर बाजी कर दी बताया जा रहा है कि दलित समुदाय के लोगों का कहना है कि पहले पुलिस की और से उन पर लाठी भांजी गई जिसके बाद ग्रामिलों ने पत्थर बाजी की वहीं इ पुग्र मचाने वाले कुछ लोगों को भी पुलिस ने हिरासत में लिया है